बच्चों, हम लोग periodic table पढ़ रहे हैं। आपने जाना पिछले वीडियो में कि periodic table के जो टोटल 118 एलिमेंट्स हैं वो फोर blocks में डिवाइडेड हैं, S block, P block, D block और एफ ब्लॉक में, है ना। मैं आपको बारी-बारी एक-एक ब्लॉक करके बताऊंगा। पहले यानी कि हम लोग आज की क्लास में पढ़ने जा रहे हैं S block element. S block element किनको आप बोलते हो? s-block element आप उन एलिमेंट्स को बोलोगे जिनके last electron outer most shell यानी कि बाह्यतम कोश के एस ऑर्बिटल में जाते हैं, है ना। अब बातें आती है कि ये periodic table में किधर रखे गए हैं, तो आप अपने सामने periodic table रख लेंगे। मैंने वीडियो में अपलोड भी किया था, उसे भी आप देख सकते हैं। जैसे मान लो ये पेज अगर हमारा periodic table है तो ये इसका जो एकदम लेफ्ट मोस्ट हिस्सा है, जो सबसे बायां वाला हिस्सा है, इसमें आप दो कॉलम देखोगे। कॉलम को ऊपर से नीचे ग्रुप बोलते हैं, समूह बोलते हैं ना। और जो ऐसे लेफ्ट टू राइट आप देखते हो हॉरिजॉन्टल जो है उसको आप बोलते हो पीरियड, आवर्त बोलते हैं हम लोग। तो जो सबसे लेफ्ट में दो ग्रुप्स हैं, यानी कि ग्रुप फर्स्ट या जिसको फर्स्ट ए बोलते हो, और ग्रुप सेकेंड यानी कि जिसको आप ग्रुप सेकेंड ए बोलते हो, ये दोनों जो ग्रुप्स हैं इन दोनों को आप बोलते हो s-block element, यानी कि इसमें जो एलिमेंट्स हैं वो s-block element कहे जाते हैं, है ना। अब इसमें जो ग्रुप फर्स्ट ए है इसको आप एल्कली मेटल या क्षार धातुएं बोलते हो। इसमें कौन-कौन है? Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रांसियम। और दूसरी तरफ यहाँ जो ग्रुप सेकेंड है या जि-, जिसको आप सेकेंड ए भी बोलते हो, इसमें है फर्स्ट, इसके फर्स्ट पीरियड में कोई नहीं है, सेकेंड पीरियड में है बेरिलियम, मैग्नीशियम, थर्ड कैल्शियम है फोर्थ पीरियड में, फिफ्थ में स्ट्रॉन्शियम, बेरियम और रेडियम। इनको हम बोलते हैं एल्केलाइन अर्थ मेटल या क्षारीय मृदा धातुएं, है ना। अब बात ये आती है कि इनको हम एल्कली मेटल क्यों बोलते हैं और इनको एल्केलाइन अर्थ मेटल क्यों बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए, इनको एल्कली मेटल बोले जाने के पीछे वजह ये है कि इनके जो हाइड्रोक्साइड हैं, जैसे NaOH हो गया, KOH हो गया, ये स्ट्रांग बेसेस होते हैं, एल्कली होते हैं, है ना। और दूसरी तरफ इनको हम एल्केलाइन अर्थ मेटल क्यों बोलते हैं, क्योंकि जैसे इनके जो ऑक्साइड हैं, जैसे MgO, CaO, ये क्या है, ये बेसिकली बेटा, अ, इनके, इनको अगर आप वाटर में डिसॉल्व करो, जैसे CaO को अगर हम वाटर में डिसॉल्व करते हैं HOH, तो ये बनाएगा CaOH whole twice, है ना। तो ये एल्कली नहीं है बल्कि एल्केलाइन है, एल्कली के जैसा है। दूसरी बात, इसके जो ऑक्साइड्स हैं ये सैंड की तरह से, सैंड मतलब SiO2 की तरह से इन नॉन फ्यूजिबल है, अगलनीय है, मतलब इसको अगर आप बहुत ज़्यादा हीट दोगे तभी ये पिघलेगा। तो ये अर्थ के जैसा इसका नेचर है इनके ऑक्साइड्स का, सो इनको हम एल्केलाइन अर्थ मेटल का नाम देते हैं। अब बात ये आती है कि जैसे अब इनके, अ, पोजीशन को आपने समझ लिया, अब इनके एटॉमिक नंबर को देखिए आपको कैसे समझना है। जैसे यहाँ हाइड्रोजन है वन है। अच्छा एक बात आप ये समझ लीजिए कि हाइड्रोजन जो है एल्कली मेटल्स के साथ तो है, लेकिन ये एल्कली मेटल है नहीं। एक्चुअली इसके पोजीशन को लेके भी एक डायलेमा है, एक द्वंद्व है। ये फर्स्ट ए में भी है, मतलब ग्रुप फर्स्ट में भी है एल्कली मेटल्स के साथ, और इसको हम हाइड्रोजन के साथ भी रख, हेलोजन्स के साथ भी हाइड्रोजन को रखते हैं, है ना, क्योंकि इसके कुछ कैरेक्टर्स हेलोजन से भी मिलते हैं। अब बातें करिए इनके एटॉमिक नंबर की बात कर लीजिए। एटॉमिक नंबर वन, थ्री, इलेवन। तो एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, एक ट्रिक बताता हूँ जिससे आपको एटॉमिक नंबर रटना नहीं होगा, ठीक। जैसे जो पीरियड फर्स्ट है इसमें एटॉमिक नंबर वन मिला, अब इसमें आप टू ऐड कर दो तो देखो लिथियम का एटॉमिक नंबर आपको थ्री मिल गया कि नहीं। अब दो बार आप एट ऐड करो, इलेवन मिला, फिर अगेन आप एट ऐड करो, आपको मिला नाइनटीन, ठीक है। अब टू टाइम्स आप एटीन ऐड करोगे, टू टाइम्स, है ना, तो नाइनटीन के बाद यहाँ रूबिडियम का देखो आपको थर्टी सेवन मिला, फिर आपने जब एटीन ऐड किया तो आपको क्या मिला फिफ्टी फाइव, और एक बार आपको ऐड करना होगा थर्टी टू, तो जब थर्टी टू ऐड किया तो आपको एटी सेवन मिल गया। वही चीज़ यहाँ भी करना है। अच्छा, अब यहाँ टू ऐड नहीं करोगे, जब पीरियड फर्स्ट से सेकेंड में जाना होता है तब हम टू ऐड करते हैं, थर्ड से फोर्थ, फोर्थ से फिफ्थ, है ना, सेकेंड से थर्ड, थर्ड से फोर्थ, जब जाना है तो एट ऐड करेंगे। जैसे यहाँ देखो एट एडेड होगा, यहाँ भी एट एडेड होगा, है ना। यहाँ पे कितना ऐड होगा एटीन, यहाँ कितना ऐड करेंगे एटीन, और फिर कितना ऐड करेंगे थर्टी टू। ऐसा क्यों कर रहे हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे, है ना। थोड़ा सा आपको मैं हिंट दे रहा हूँ, ये बात आप तब समझ पाओगे जब आप आफबाउ प्रिंसिपल या बोरबरी प्रिंसिपल, बोरबरी स्कीम की मदद लोगे, है ना। तो एकदम आपको रटना नहीं है, आपको सिर्फ बेरिलियम का पता है, एट ऐड किया मैग्नीशियम का आ गया, एट ऐड किया कैल्शियम आ गया, एटीन ऐड किया स्ट्रॉन्शियम का एटॉमिक नंबर आ गया, फिर एटीन ऐड किया बेरियम आ गया, फिर थर्टी टू ऐड किया रेडियम आ गया, ठीक है। अब इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात कर लो, तो इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम बोरबरी स्कीम से लिखें तो वन आया, इसका लिखेंगे तो टू वन आया, इसका लिखेंगे तो टू एट वन आया। अब अगर आप ये चीज़ नहीं जानते हो तो आपको चैनल पे मिल जाएगा, बहुत ही शानदार वीडियो मैंने अपलोड किया था, उसको आप देखोगे बोरबरी स्कीम आपका पूरी तरह से किसी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं बचेगा। इसको आप लिखोगे तो टू एट एट वन, तो अगर देखा जाए तो इनके आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, वन इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। अगर हम इनका आफबाउ स्कीम से लिखते हैं तो इसका आएगा वन एस वन, मतलब इनके लास्ट सेल के एस ऑर्बिटल में एस सबसेल में वन इलेक्ट्रॉन दिखेगा। इसका लिखोगे one S two two S one, इसका लिखोगे तो क्या one S two two S two two P six three S one, है ना। देखो ये तो इनके एस ऑर्बिटल के क्या मिल रहा है, वन इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं, तो ये इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। और वहीं इसका लिखोगे तो क्या लिखोगे टू एंड टू, और ऐसे लिखोगे तो one S two two S two. Magnesium का अगर हम लिखते हैं तो क्या दिखेगा, मैग्नीशियम का अगर हम लोग लिखा जाए तो यहाँ देखो ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन है तो टू एट टेन हो गए, फिर टू और अगर हम आफबाऊ से लिखते हैं तो क्या लिखेंगे, one S two, two S two, two P six, ten हो गए। फिर इसके बाद बारी आती है थ्री एस टू। अगर आपको ये चीज़ नहीं लिखने आता है तो आपको इसको कतई छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, इसको तैयार कर लेने की ज़रूरत है, क्योंकि इसके बिना आप periodic table नहीं पढ़ पाओगे। periodic table नहीं पढ़ पाओगे तो बॉन्डिंग नहीं पढ़ पाओगे, बॉन्डिंग नहीं पढ़ पाओगे तो chemistry नहीं पढ़ पाओगे। तो इसको ज़रूर तैयार कर लें। तो यहाँ देखो, यहाँ दो बातें, ऐसे अगर देखा जाए तो आउटर मोस्ट सेल में वन इलेक्ट्रॉन फर्स्ट ग्रुप में, और अगर सेकेंड ग्रुप में देखा जाए तो टू इलेक्ट्रॉन है ना आउटर मोस्ट सेल में, यानी कि बाह्यतम कोश में। और अगर आप ऑर्बिटल वाइज देखते हो तो इसमें एस ऑर्बिटल में वन इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, और यहाँ एस ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, टू इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। तो इनका अगर हम जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें इन पूरे ही, मतलब s-ब्लॉक एलिमेंट का, तो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमको क्या मिल रहा है, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमको मिल रहा है एन एस वन और टू। और इसके पहले हमको नोबल गैस मिल रही है। नोबल गैस मिलने का मतलब क्या है, मैं पेज पलट के आपको दिखाता हूँ इसमें क्या चीज़ें हैं कि जैसे मान लो हमने सोडियम का लिखा, सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या है भाई, 11 है, तो हमने लिखा one S two, two S two, two P six, three S one. तो ये इतना सोडियम के ठीक पहले आपको एक नोबल गैस मिलती है नियॉन, नियॉन थ्री एस वन। तो ये आपको मिल गया नियॉन थ्री एस वन। जैसे आप मैग्नीशियम का लिखो तो मैग्नीशियम का क्या है भाई, ट्वेल्व, तो लिखते हो आप one S two, two S two, two P six. अच्छा, कुछ बुक्स में आपको ये कॉमा दिखता है, कुछ बुक्स में नहीं दिखता है, तो आप दोनों ही चीज़ें कर सकते हो, ठीक। थ्री एस टू मिला, तो फिर वही चीज़ यहाँ तक आपको क्या मिला, नियॉन, और फिर क्या मिला, थ्री एस टू। तो मैंने वही बताया आपको कि इसका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, एन नोबल गैस के बाद है एन एस वन और टू। वन किसके लिए, ग्रुप फर्स्ट ए के लिए, और टू किसके लिए, ग्रुप सेकेंड ए के लिए, ठीक। ये चीज़ हो गई। अब इसके बाद हम इसकी बात करते हैं वैलेंसी की, जो सेकेंड प्रॉपर्टी में आ गए हम। पहला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमने देख लिया। अगर हम इसके वैलेंसी की बात करते हैं तो वैलेंसी की बात करो आप, संयोजकता की अगर बात करते हो, मतलब ये जब किसी से जुड़ेंगे तो कितने इलेक्ट्रॉन देंगे या लेंगे। तो जाहिर है कि अगर हम सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा हमने टू एट वन, तो ये सेवन इलेक्ट्रॉन लेने की बजाय इसके लिए आसान है कि एक इलेक्ट्रॉन निकाल दे, ठीक है। तो यही एक इलेक्ट्रॉन ही निकालता है। तो जो ग्रुप फर्स्ट ए वाले हैं उनके लिए वैलेंसी आती है वन, और जो ग्रुप सेकेंड ए वाले हैं उनके लिए वैलेंसी आती है टू। तो यही दूस-, तीसरी तरफ आपको मिल जाता है ऑक्सीडेशन स्टेट।
ऑक्सीडेशन स्टेट का मतलब ये होता है कि वैलेंसी में तो आपको पता चला कि जब ये जुड़ेंगे तो वन इलेक्ट्रॉन के जरिए जुड़ेंगे, टू इलेक्ट्रॉन के जरिए जुड़ेंगे। ऑक्सीडेशन स्टेट ये बताता है कि ये क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन निकालेंगे या लेंगे। तो ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीकरण अवस्था इनकी जो है फर्स्ट ए के लिए आती है प्लस वन और सेकेंड ए के लिए आती है प्लस टू। कभी भी ऑक्सीडेशन स्टेट न्यूट्रल नहीं होता है, वो पॉजिटिव या नेगेटिव दिखाया जाता है। तो ये दो बातें, तीन बातें हमने समझ ली। फोर्थ चीज़ है एटॉमिक रेडियस, परमाणु त्रिज्या। परमाणु त्रिज्या की बात करिए अगर इनके first A and second A के एटॉमिक रेडियस की बात करिए तो आपको अगर याद हो तो मैंने पिछले वीडियो में, एक शॉर्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, पीरियोडिसिटी बताया था कि जब आप टॉप टू बॉटम आते हो तो एटॉमिक रेडियस बढ़ता जाता है और लेफ्ट टू राइट जब जाते हो तो एटॉमिक रेडियस घटता जाता है। तो चूंकि ये periodic table में सबसे लेफ्ट में है इसलिए इनकी एटॉमिक रेडियस लार्जर होती है और ग्रुप में बढ़ती जाती है। मतलब देखा जाए तो फ्रांसियम तक बढ़ेगी, है ना। हाइड्रोजन से बड़ा होगा एटॉमिक रेडियस लिथियम का, लिथियम से बड़ा होगा सोडियम का, सोडियम से बड़ा पोटेशियम, पोटेशियम से बड़ा रूबिडियम, रूबिडियम से बड़ा सीजियम। ऐसा हो क्यों रहा है? जैसे हाइड्रोजन में कितने सेल है भाई? हाइड्रोजन में केवल एक सेल है। लिथियम में कितने सेल आपको मिल रहे हैं? वन टू सेल मिल रहे हैं ना। सोडियम में कितने मिल जा रहे हैं? वन टू थ्री, ठीक। तो ये सेल्स बढ़ते जा रहे हैं तो इनका atomic radius top to bottom आने पे इंक्रीज होता जाएगा, ठीक है। और लेफ्ट टू राइट जाने पर एटॉमिक रेडियस डिक्रीज होता है, क्योंकि वो एक टर्म आप पढ़ेंगे आगे चल के, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है। जैसे लिथियम में भी टू सेल्स हैं, बेरिलियम में भी टू सेल हैं। लिथियम आप बना रहे हो तो यहाँ न्यूक्लियस है, टू सेल हैं। बेरिलियम बना रहे हो तो टू सेल्स हैं, लेकिन इसमें थ्री प्रोटॉन्स हैं, इसमें आपको कितने प्रोटॉन मिल रहे हैं? फोर प्रोटॉन्स मिल रहे हैं। तो ये लास्ट इलेक्ट्रॉन को यहाँ फोर प्रोटॉन्स खींच रहे हैं, यहाँ लास्ट इलेक्ट्रॉन को थ्री प्रोटॉन्स खींच रहे हैं। तो यहाँ ज़्यादा खींचेंगे क्योंकि यहाँ चार लोग खींचने वाले हैं। तो यहाँ लिथियम से छोटी साइज मिलेगी बेरिलियम की, सोडियम से छोटी रेडियस मिलेगी मैग्नीशियम की, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझना है कि ऊपर से नीचे आने पे रेडियस इंक्रीज होगी। तो ये पूरे टेबल में अगर देखा जाए तो सबसे बड़ी रेडियस होनी चाहिए फ्रांसियम को, बटे रेडियो एक्टिव है इसको छोड़ दो, सीजियम की सबसे बड़ी मिलेंगी क्योंकि यहाँ से यहाँ आने पे इंक्रीज हो रही है और इधर जाने पे क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो ये मसला हो गया ये। अब इसके बाद अगर हम बात करें इसमें तो फिर आता है कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे आयनाइजेशन पोटेंशियल की बात अगर हम करें। आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या है बेटा? आयनाइजेशन पोटेंशियल का मतलब होता है, आयनन विभव का मतलब होता है कि जब आप किसी एटम से सिंगल इलेक्ट्रॉन निकालना हो, गैसियस एटम से, आइसोलेटेड गैसियस, गैसियस एटम से सिंगल इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो वर्क किया जाना चाहिए उसको आप आयनाइजेशन पोटेंशियल कहते हो। अब जैसे मान लो सोडियम है, टू एट वन लिखा है आपने, तो ये तो खुद ही इलेक्ट्रॉन देने के लिए तैयार है ना।
तो आपको बहुत वर्क नहीं करना पड़ेगा, ये इजीली इलेक्ट्रॉन निकाल देता है। सो इनका जो आयनाइजेशन पोटेंशियल है वो लो होता है और यही वजह है कि ये आसानी से धनायन यानी कि कैटायन बनाते हैं, क्योंकि इनको इलेक्ट्रॉन निकालना इनके लिए ईजी है, आयनाइजेशन पोटेंशियल कम है। ऐसे ही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जिसको आप विद्युत ऋणात्मकता बोलते हो, विद्युत ऋणात्मकता और इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जिसको आप बोलते हो इलेक्ट्रॉन बंधुता, ये भी कम होते हैं। इलेक्ट्रॉन बंधुता भी क्या होंगे इनके, कम होंगे, लो होंगे। क्यों लो होंगे? इन दोनों ही ग्रुप्स की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम क्यों होंगे? क्योंकि इनको इलेक्ट्रॉन चाहिए ही नहीं, ये तो खुद इलेक्ट्रॉन देने वाले हैं, तो इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इलेक्ट मतलब कोवैलेंट बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचने की कैपेसिटी होती है, तो इनको इलेक्ट्रॉन नहीं चाहिए, सीधी बात है। दूसरी तरफ बात क्या है बेटा, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी मतलब इन पे आप इलेक्ट्रॉन ऐड करो और ये अगर इजीली ऐड कर ले रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज़्यादा मानी जाती है। तो क्या ये इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे? इनको तो खुद इलेक्ट्रॉन देना है, तो इनकी इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी इनकी क्या होगी, कम होगी। ठीक है, ये मेटेलिक कैरेक्टर दिखाने वाले एलिमेंट्स हैं। फिर बात आती है रिड्यूसिंग कैपेसिटी की, एक प्रॉपर्टी आती है रिड्यूसिंग कैपेसिटी की। तो आपको बताया था मैंने, एक वीडियो मैंने पीरियोडिसिटी का डाला था कि इधर कैसे बदलता है, तो आप उसको गौर से देख लेंगे। तो मैंने बताया था reducing capacity top to bottom increase होता है और लेफ्ट टू राइट डिक्रीज होता है। तो ये चूंकि लेफ्ट में है तो ये बेहतर रिड्यूसिंग कैपेसिटी वाले एलिमेंट्स हैं, ये बेहतर अपचायक हैं, ठीक है, ये रिड्यूसिंग एजेंट्स हैं। रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब क्या हुआ कि ये इजीली इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे, जैसे मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, सोडियम है, लिथियम है, तो इन इसके आउटर मोस्ट में 281, यहाँ 282 आपने लिखा तो इसके आउटर मोस्ट में 1 इलेक्ट्रॉन, 2 इलेक्ट्रॉन, जिसको ये इजीली लूज कर सकते हैं। अब ये इलेक्ट्रॉन कहीं जाके, जैसे सोडियम है, इसके पास इलेक्ट्रॉन है, क्लोरीन 1 2 3 4 5 6 7 इलेक्ट्रॉन आप देख रहे हो क्लोरीन के पास, तो ये इजीली सोडियम अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है। और अगर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ क्लोरीन के पास जाके जुड़ेगा तो क्लोरीन को रिड्यूस कर देगा, है ना। क्लोरीन को रिड्यूस कर दिया तो रिड्यूस हुआ किसकी वजह से, सोडियम की वजह से, तो सोडियम एक बेहतर रिड्यूसिंग एजेंट हुआ। और इन सब में सबसे बढ़िया reducing agent top to bottom आने पे इंक्रीज हो रहा है, तो यहाँ पे सीजियम सबसे बेहतर रिड्यूसिंग एजेंट आपको मिलेगा, है ना, ठीक। और इस ग्रुप में सबसे बेहतर बेरे, बेरियम, रेडियम और फ्रांसियम को इसलिए छोड़ देना है क्योंकि ये रेडियो एक्टिव मटेरियल्स हैं, रेडियोधर्मी पदार्थ हैं, ये इनमें से अल्फा बीटा गामा रेज निकलती रहती हैं, तो इनको आपको जनरल स्टडीज़ में जो इनकी जनरल प्रॉपर्टीज़ हम पढ़ रहे हैं उसमें शामिल नहीं करना है, ठीक। अच्छा, एक और बात है कि हाईली रिएक्टिव मेटल्स तो हैं ही, इनकी जो डेंसिटी है, वो बहुत कम होती है। इन सारे मेटल्स का जो घनत्व है वो बहुत कम होता है, आपने सुना होगा। और इनका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो भी बहुत कम होता है, ठीक है। मतलब आप ये समझिए कि जैसे सीजियम है, सीजियम हमारे हथेली पे पिघल जाता है, है ना। इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो अबाउट थर्टी डिग्री सेल्सियस है हमारे बॉडी टेम्परेचर पे। आपने पढ़ा है ना, मरकरी रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होता है। सीजियम और गैलियम, गैलियम एल्यूमिनियम फैमिली में है। ये दो ऐसे मेटल्स हैं जो हमारे बॉडी टेम्परेचर पे, हमारा बॉडी टेम्परेचर होता है थर्टी सेवन डिग्री, तो ये थर्टी डिग्री के आसपास में पिघल जाते हैं, ठीक। और ये इतने सॉफ्ट हैं, इतने कोमल हैं दोनों ही ब्लॉक के मेटल्स, ए, दोनों ही ग्रुप के मेटल, कि इनको आप चाकू वगैरह से काट सकते हो, है ना। जैसे मैग्नीशियम रिबन होता है उसको तो आठ दस बार ऐसे तोड़ो तो टूट जाएगा, सोडियम चाकू से कट जाता है, ठीक है। तो ये कुछ जनरल प्रॉपर्टीज़ हो गई। अब इसमें एक बात मैंने आपको पहले ही बताया कि इनके इन मेटल्स के जो हाइड्रोक्साइड्स हैं वो एल्कली होते हैं, है ना। एल्कली एल्कलाइन एल्कली होते हैं, स्ट्रॉन्ग एल्कली होते हैं। जैसे एन ए ओ एच है, अगर इसको आप तोड़ोगे तो N A plus O H minus मिलेगा, खूब ज़्यादा अमाउंट में ओ एच माइनस मिलेगा। इसकी P H value, N A O H की P H value, N A O H solution की पी एच वैल्यू बहुत हाई मिलती है, है ना। और ये एसिड से बहुत तेज़ी से रिएक्ट करता है, ठीक। दूसरी तरफ इनके जो हाइड्रोक्साइड्स हैं, जैसे मैंने C O H whole twice की बात की, तो ये एल्कली नहीं है, बेस तो है लेकिन ये एल्कली नहीं है। ये वाटर में आ, मतलब ये इनका जो एल एल्कलाइन स्ट्रेंथ है वो बेसिक स्ट्रेंथ है वो थोड़ा कम होता है एन ए ओ एच वगैरह के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो इनको आप एल्कलाइन अर्थ मेटल का नाम देते हो। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ थी। आपको ऐसे ही सारे blocks को पढ़ना है कि भाई कहाँ पोजीशन है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, वैलेंसी क्या होगी, है ना, वैलेंसी क्या होगी, ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा, है ना। फिर उसके बाद इनके आयनाइजेशन पोटेंशियल के बारे में बात करेंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, रिड्यूसिंग या ऑक्सीडाइजिंग कैपेसिटी जैसी भी रहेगी, मेल्टिंग पॉइंट, डेंसिटी वगैरह के बारे में हम बात करते हैं, हार्डनेस वगैरह के बारे में बात करते हैं, फिजिकल स्टेट के बारे में बात करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको मैंने s-ब्लॉक elements के बारे में बता दिया है। आप कोशिश ये करेंगे कि इन मेटल्स के बारे में आप एक बार कायदे से पढ़ लें। अगर कुछ चीज़ें आप नोट कर सकते हैं तो नोट कर लें और इसको रिवाइज़ करते रहें। और आ, मुझे कमेंट बॉक्स में आप बताएँ कि आपको और क्या चीज़ें मैं प्रोवाइड करूं, chemistry के किस सेक्शन में आपको क्या बताऊं कि आपके लिए वो हेल्पफुल हो, यूज़फुल हो। तो अभी हम लोग periodic table लेकर के बढ़ रहे हैं। आने वाले दिनों में हम लोग कुछ ट्वेल्थ की ऑर्गेनिक chemistry से S N one, S N two reaction वगैरह के बारे में भी बात करेंगे। तो आप पहले इसको तैयार करें बच्चों। मैंने periodic table के साथ साथ कुछ चीज़ें नाइन्थ के बच्चों के लिए भी अभी अपलोड की है कि एटॉमिक नंबर वन टू थर्टी के जो एलिमेंट्स हैं जिनको याद कर लेना आपके लिए बेहद ज़रूरी होता है, वो भी मैंने अपलोड किया है, उसे भी आप ज़रूर देख लें और पढ़ाई करते रहिए बच्चों। Thank you.